Hello everyone, welcome back to this YouTube channel. तो इस वीडियो में हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट general knowledge का क्वेश्चन कवर करेंगे। तो अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो भी आपके अपकमिंग एग्जामिनेशन यानी कि जो भी आगामी परीक्षा है जो आने वाले हैं तो उसके लिए महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर होगा, यानी कि वन लाइनर हम लोग जीके क्वेश्चन जीके का क्वेश्चन कवर करेंगे। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन दिया गया है कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की। ठीक है, तो यहाँ पे पूछा गया कि जो खालसा पंथ है इसका स्थापना के बारे में पूछा जा रहा है कि किसने खालसा पंथ का स्थापना किया। अगर करेक्ट आंसर की हम बात करें तो खालसा पंथ का स्थापना किसके द्वारा किया गया, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह ने। ठीक है, जो गुरु गोविंद सिंह थे उन्होंने खालसा पंथ की स्थापना की। तो आपको याद रखना है कि खालसा पंथ का स्थापना किसके द्वारा किया गया, तो खालसा पंथ की अगर हम बात करें तो इसका स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने किया था। तो साथ में रिपीट भी करते रहिएगा, रिपीट करने से चीज़ें जल्दी से याद हो जाती है। तो पहला क्वेश्चन क्या था कि खालसा पंथ की स्थापना किसने की, करेक्ट आंसर हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह ने। ठीक है, खालसा पंथ की स्थापना किसने की, तो गुरु गोविंद सिंह ने किया। सेकंड क्वेश्चन दिया गया कि फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की। जो फोर्ट विलियम कॉलेज था, ठीक है, उसका स्थापना के बारे में पूछा जा रहा है कि उसका स्थापना किसके द्वारा किया गया। तो अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो लॉर्ड वेलेजली, ठीक है, जो लॉर्ड वेलेजली थे उन्होंने क्या किया कि फोर्ट विलियम कॉलेज का स्थापना किया। किसने किया, तो तो लॉर्ड वेलेजली ने क्या किया, फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना की। इसी तरह सारे चीज़ें हम लोग डिस्कस करेंगे और रिपीट करते हुए एक साथ याद भी करते चलेंगे। जो भी चीज़ें आपको लगे कि इंपॉर्टेंट है, आपको नहीं पता है, तो उसे प्लीज़ नोट डाउन जरूर कीजिएगा। नोट डाउन करने से चीज़ें जल्दी से याद हो जाती है। तो नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दिया गया कि भारत में पहली बार, क्या पूछा जा रहा है कि भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की। ठीक है, जो पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग था उसका स्थापना किसके द्वारा किया गया। तो अगर करेक्ट आंसर की हम बात करें तो लॉर्ड डलहौजी ने। ठीक है, लॉर्ड डलहौजी के दौरान में ही जो लॉर्ड डलहौजी ने ही क्या किया था, इंडियन रेलवे, जो भारतीय रेलवे है, रेलवे यानी इंडियन रेलवे तो अभी है, ठीक है, रेलवे का स्थापना अगर हम बात करें, ठीक है, तो रेलवे इनके ही शासनकाल में इंडिया में रेल का स्थापना हुआ था। ठीक है, रेलवे आया था लॉर्ड डलहौजी के दौरान ही डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स, ठीक है, डॉक्ट्रिन ऑफ लेप्स भी आया था। तो ये चीज़ें जो भी चीज़ एक्स्ट्रा हम बता रहे हैं उससे आप नोट डाउन करते रहिएगा। तो करेक्ट यहाँ पे क्या क्वेश्चन क्या पूछा गया कि भारत में पहली बार सार्वजनिक निर्माण विभाग की स्थापना किसने की, तो किसने किया, लॉर्ड डलहौजी ने किया। अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल की सबसे निचली सतह को कहते हैं। यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो सबसे निचली सतह है उसको हम लोग क्या बोलते हैं। तो अगर करेक्ट आंसर की बात करें तो इसका सबसे इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, क्षोभ मंडल। ठीक है, जो वायुमंडल की सबसे निचली सतह है उसको क्या बोलते हैं, क्षोभ मंडल बोलते हैं। अगर इंग्लिश में हम बात करें तो उसको ट्रोपोस्फीयर बोलते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, ट्रोपोस्फीयर बोलते हैं। ठीक है, ट्रोपोस्फीयर के नाम से जानते हैं। ट्रोपोस्फीयर जो सबसे निचला सतह है, ठीक है, ट्रोपोस्फीयर, स्ट्रेटोस्फीयर, इसी तरह करते हुए हमारा जो भी मतलब वायुमंडल का सतह है।
अगला क्वेश्चन दिया गया कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी, ठीक है। पहली महिला राष्ट्रपति के बात बारे में पूछा जा रहा है कि भारत की जो पहली महिला राष्ट्रपति कौन बनी थी, तो वो थी प्रतिभा पाटिल। कौन थी? प्रतिभा पाटिल। प्रतिभा पाटिल भारत की पहली महिला राष्ट्रपति बनी थी, ठीक है। तो भारत की पहली महिला राष्ट्रपति के बारे में अगर पूछा जाए तो आपको कौन सा नाम याद रखना है, तो प्रतिभा पाटिल, ठीक है। प्रतिभा पाटिल जो कि भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि पृथ्वी तल पर कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार पाया जाता है, ठीक है। जो पृथ्वी है हमारा, यानी कि जो पूरा अर्थ है उसके जो तल है, यानी कि उसका जो जमीन है, उस पर पूछा जा रहा है कि कितने प्रतिशत भाग पर महाद्वीपों का विस्तार, यानी कि जो भूभाग है वो पाया जाता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा twenty nine point two percent, twenty nine point two percent इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। 29.2% में क्या क्या पाया जाता है, तो भूभाग पाया जाता है, और बाकी जो भी मतलब बच जाता है उस पर क्या पाया जाता है, तो उस बाकी जो भी एरिया बचता है उस पर वाटर यानी कि जल पाया जाता है, ठीक है। तो पृथ्वी के बाकी जो एरिया बच जाएगा 29.2 के अलावा उसमें वाटर यानी कि जल पाया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे दिया गया है क्वेश्चन कि किस सितारे और तबले, किसे सितारे और तबले का जनक कहा जाता है, यानी कि जनक मतलब क्या होता है, पिता, ठीक है। जनक मतलब क्या होता है, पिता। तो पूछा जा रहा है कि तबले और सितार, सितार और तबले का जनक किसे माना जाता है, वो पूछा जा रहा है। तो अगर इसके करेक्ट आंसर की बात करें तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अमीर खुसरो। जो अमीर खुसरो थे उन्हें सितार और तबले का जनक माना जाता है, यानी कि पिता माना जाता है, ठीक है। तो जनक मतलब क्या होता है, पिता होता है, यानी ये चीज़ आपको याद रखना है कि जनक मतलब क्या होता है, पिता होता है, यानी कि इन्होंने क्या किया था, सितार और तबले का मान लीजिए कि आविष्कार किया होगा, या ठीक है, सबसे अच्छा इन्होंने बजाता बजाया होगा, इसलिए इन्हें क्या किया जाता है, अमीर खुसरो को सितार और तबले के जनक माना जाता है, ठीक है, सितार और तबले का जनक माना जाता है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि सिंधु घाटी की सभ्यता में एक बड़ा स्नानघर कहाँ मिला। अगर हम जब सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में पूछते पढ़ते हैं तो वहाँ पे सिंधु घाटी की जो सभ्यता है उसमें एक हमें बहुत बड़ा स्नान घर मिला, ठीक है, स्नान घर, ठीक है, नहाने वाला जो घर होता है उसमें लोग मतलब नहाया करते थे पहले के लोग, तो वो कहाँ पे मिला ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो कहाँ पे मिला, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा मोहनजोदड़ो में, ठीक है, मोहनजोदड़ो में मिला, ठीक है। कहाँ पे मिला, तो मोहनजोदड़ो में मिला। मोहनजोदड़ो की अगर हम बात करें, ठीक है, मोहनजोदड़ो की अगर हम बात करें तो मोहनजोदड़ो का मतलब क्या होता है कि मतलब मृतकों का टीला, ठीक है। मोहनजोदड़ो एक मूवी भी है, अगर आप देखे होंगे तो अच्छी बात है, नहीं देखे हो तो कभी टाइम निकाल के देख लीजिएगा, क्योंकि हमारे इतिहास से जुड़ा हुआ मूवी जो चीज़ है, जो भी मूवी है इतिहास से जुड़ा हुआ है, वो चीज़ देखने से थोड़ा सा हमें आइडिया मिलता है कि किस तरह हमारा मतलब हिस्ट्री था, एक एक चीज़ उसके बारे में पता चलेगा। तो मोहनजोदड़ो का मतलब क्या होता है कि मृतकों का, मृतकों का टीला, ठीक है, टीला यानी कि जो भी लोग मतलब मरे हुए थे उनका टीला बनाया गया। तो मोहनजोदड़ो का अर्थ यही होता है कि मृतकों का टीला। वहाँ पे ही क्या पाया गया, एक बड़ा स्नान घर पाया गया, ठीक है। सिंधु घाटी के सभ्यता में वहाँ पे एक बड़ा स्नान घर पाया गया। नेक्स्ट है जर्मनी का एकीकरण किसने किया, जो जर्मनी था उसका एकीकरण किसके द्वारा किया गया ये पूछा जा रहा है, ठीक है। तो करेक्ट आंसर इसका क्या हो जाएगा कि बिस्मार्क, ठीक है। बिस्मार्क ने क्या किया, जर्मनी का एकीकरण किया। तो जर्मनी का एकीकरण किसके द्वारा किया गया, बिस्मार्क द्वारा किया गया। जर्मनी का एकीकरण किसने किया, बिस्मार्क ने। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा जा रहा है कि एलपीजी का पूर्ण विस्तार, ठीक है, जो एलपीजी है उसका स्टैंडर्ड फॉर्म यानी कि उसका फुल फॉर्म क्या होता है, ठीक है। तो एलपीजी यानी कि जो भी हम लोग मतलब घर में यूज़ करते हैं खाना बनाने के लिए उसे एलपीजी बोलते हैं, ठीक है, वो एलपीजी सिलेंडर होता है। तो अगर इसके फुल फॉर्म की बात करें तो फिर फुल फॉर्म क्या होता है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, ठीक है, लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस इसका बोला जाता है, ठीक है। यानी कि जो मतलब ये लिक्विफाइड है, ये एक तरह का गैस है, लेकिन उसे क्या किया गया है, कंप्रेस करके लिक्विफाइड कर दिया गया, ठीक है। वो क्या है, एक तरह का गैस है, ठीक है, गैस तो है, लेकिन जब गैस का जो देखिए क्या होता है कि मान लीजिए कि जो गैस है तो गैस का जो पार्टिकल होता है ना काफ़ी दूर दूर पे होता है, तो इसको जब कंप्रेस किया गया, जब इसको कंप्रेस किया गया, ठीक है, तो जब कंप्रेस किया गया यानी इसको और ज़्यादा दबाया गया तो इसके जो भी पार्टिकल थे वो काफ़ी आसपास आ गए, ठीक है। तो जब हम लोग गैस को दबाएंगे ना तो वो लिक्विड में चेंज हो जाएगा, और लिक्विड को और ज़्यादा कंप्रेस करेंगे तो वो सॉलिड में चेंज हो जाएगा, ठीक है। जो पार्टिकल को जब जितना क्लोज लाएंगे वो सॉलिड हो जाएगा, और अगर उससे थोड़ा सा मतलब दूर दूर पे होगा तो लिक्विड होगा, और सबसे ज़्यादा दूर पे क्या होता है, जो भी पार्टिकल वो गैस कहलाता है। तो उसको लिक्विफाइड कर दिया गया गैस को, इसलिए उसको बोलते हैं लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। यानी कि सिलेंडर के अंदर तो लिक्विड होता है और जैसे ही बाहर निकलता है तो उसके पार्टिकल एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, इस तरह से एक्सपेंड हो जाते हैं, तो इसलिए वो गैस हो जाता है, ठीक है। क्या हो जाता है, गैस हो जाता है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा जो भी चीज़ें बताई गई होंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस खेल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है। तो खेल से संबंधित क्वेश्चन भी बहुत बार पूछ लिया जाता है, चाहे आपका एसएससी का एग्जाम हो या फिर कोई भी पुलिस का अगर कांस्टेबल वगैरह का एग्जाम देते हैं या एयरफोर्स ने भी, उसमें तो खेल से संबंधित क्वेश्चन पूछ लिया जाता है general knowledge में। तो फ्री थ्रो की अगर हम बात करें तो जो फ्री थ्रो है ये किस खेल से संबंधित है, यानी कि किस खेल में इस शब्द का प्रयोग किया जाता है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बास्केटबॉल, ठीक है। बास्केटबॉल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि संसार का विशालतम स्तनधारी। सबसे पहले ये चीज़ हमें स्तनधारी क्लियर करना है कि ये स्तनधारी होता क्या है। तो स्तनधारी का मतलब होता है कि जो मतलब अपने बच्चे को दूध पिलाता हो, ठीक है, जो जानवर अपने बच्चे को दूध पिलाता हो, ठीक है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, स्तनधारी बोलते हैं। जो दूध पिलाता हो अपने बच्चे को उसको स्तनधारी बोलते हैं, ठीक है, स्तनधारी बोलते हैं, ठीक है। क्या बोलते हैं, स्तनधारी, यानी कि स्तनधारी को इंग्लिश में क्या बोलते हैं, मैमल्स बोलते हैं, ठीक है, मैमल्स यानी कि स्तनधारी, ठीक है। तो संसार का सबसे विशालतम यानी कि सबसे बड़ा स्तनधारी की अगर हम बात करें तो वो कौन सा हो जाएगा, व्हेल मछली। जो व्हेल मछली होती है वो सबसे बड़ी स्तन, सबसे बड़ा स्तनधारी होता है, ठीक है। व्हेल मछली सबसे बड़ा स्तनधारी होता है। तो करेक्ट आंसर क्या होगा, व्हेल मछली हो गया। अगला क्वेश्चन दिया गया कि किस तापमान पर सेल्सियस और फ़ारेनहाइट तापमान बराबर होता है, ठीक है। यहाँ पे उस टेम्परेचर का बात पूछ किया जा रहा है, उस टेम्परेचर के बारे में पूछा जा रहा है जहाँ पे जो सेल्सियस और जो फ़ारेनहाइट होती है उसका तापमान क्या होता है, बराबर होता है, यानी कि इक्वल होता है। तो ये भी बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इसको आपको याद रखना है कि माइनस फोर्टी डिग्री यानी कि माइनस चालीस डिग्री पे जो फ़ारेनहाइट है, ठीक है, जो फ़ारेनहाइट है फ़ारेनहाइट और जो सेल्सियस है वो इक्वल होता है, ठीक है, उस वो क्या होता है, इक्वल होता है। एक फार्मूला आपको याद रखना है, F minus thirty two by nine is equal to C by five, ठीक है। तो यहाँ इस फार्मूले का हम लोग यूज करके क्या करते हैं, फ़ारेनहाइट को सेल्सियस में कन्वर्ट करते हैं या फिर सेल्सियस को फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट करते हैं। तो जब हम लोग यहाँ पे दोनों का एक्स मान लेंगे, अगर चलिए इसको हम लोग समझते हैं, ठीक है, इसको समझते हैं कि कैसे माइनस फोर्टी डिग्री होगा जहाँ पे सेल्सियस और फ़ारेनहाइट इक्वल होता है। तो दोनों को हम लोग एक्स मान लेते हैं, ठीक है, फ़ारेनहाइट को भी एक्स मान लेते हैं, ठीक है, x minus thirty two by nine is equal to, और इसको भी एक्स मान लेते हैं, और ठीक है, बाकी जब हम इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो five x minus one sixty is equal to nine x हो जाएगा, ठीक है, five x minus one sixty is equal to nine x हो जाएगा। अब देखिए ये जो फाइव एक्स है इधर प्लस में है तो इसको हम लोग दूसरी तरफ भेजेंगे तो माइनस में हो जाएगा, क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, ठीक है, माइनस में हो जाएगा तो minus one sixty is equal to क्या हो जाएगा, फोर एक्स हो जाएगा, ठीक है। नाइन एक्स माइनस में से फाइव एक्स को माइनस करेंगे तो फोर एक्स हो जाएगा, और जब इसको हम लोग फोर से इस इस तरफ भेजेंगे तो ये इसको कट कर देगा फोर फोर्टी टाइम्स में, ठीक है, वन सिक्सटी को फोर्टी टाइम्स में कट कर देगा, तो एक्स का वैल्यू कितना आ गया, माइनस फोर्टी डिग्री, ठीक है। तो जो माइनस फोर्टी डिग्री क्या है, एक टेम्परेचर है जिसपे दोनों क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, यानी कि दोनों का मान हम लोग इक्वल माने थे, तो ये आपको समझ में आ गया कि कैसे माइनस चालीस डिग्री है। तो बहुत बार ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, इसको कैसे एक्सप्लेन करना होता है, तो ये आप, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया गया है कि किस देश का स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है, ठीक है। तो जो स्थल सीमा है, जो लैंड बॉर्डर है, वो पूछा जा रहा है कि कौन सा ऐसा देश है जो सबसे ज़्यादा देशों के साथ अपने बॉर्डर को शेयर करता है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, चाइना, ठीक है, क्या हो जाएगा, चाइना, चीन हो जाएगा, जो कि अपना बॉर्डर मैक्सिमम कंट्री के साथ शेयर करता है, यानी कि उसका बहुत सारे देशों के साथ उसका बॉर्डर लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन दिया गया कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पे है। जो वर्ल्ड बैंक के बारे में आप लोग सुना होगा, जब भी करंट अफेयर्स पढ़ते हैं तो वर्ल्ड बैंक बहुत बार आपको सुनने को मिलता होगा। तो उसका जो हेड क्वार्टर है यानी कि मुख्यालय है वो कहाँ पे स्थित है ये पूछा जा रहा है। तो करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वाशिंगटन, ठीक है। जो वर्ल्ड बैंक है इसके मुख्यालय की बात करें तो उसका कहाँ पे मुख्यालय है, तो वाशिंगटन में है, ठीक है। आपको याद रखना है कि वर्ल्ड बैंक का मुख्यालय यानी कि हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो वाशिंगटन में। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ है। तो जो यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन है, जिसको हम लोग संयुक्त राष्ट्र संघ के नाम से जानते हैं, यूएनओ बोलते हैं इसको, ठीक है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन। तो इसके हेडक्वार्टर के बारे में पूछा जा रहा है। तो इसके हेडक्वार्टर की अगर हम बात करें तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, तो न्यूयॉर्क में है, ठीक है। कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में इसका हेडक्वार्टर है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ पे है, न्यूयॉर्क में है। तो जो भी चीज़ें यहाँ पे बताई जा रही है कृपया करके नोट डाउन जरूर करिएगा, बार बार हम आपको रिमाइंड करते आ रहे हैं कि नोट करिएगा, नोट करने से चीज़ें याद हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे पूछा जा रहा है कि सिंधु घाटी सभ्यता का बंदरगाह वाला नगर, जो मैं जो कौन सा मतलब सिंधु घाटी का सभ्यता था जहाँ पे बंदरगाह हुआ करता था, उस नगर के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है। तो उस नगर का नाम क्या हो जाएगा, लोथल। क्या हो जाएगा, लोथल हो जाएगा, जो सिंधु घाटी सभ्यता का एक नगर था जहाँ पे बंदरगाह हुआ करता था। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, लोथल हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, तो आपको याद रहना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन दिया गया है कि भूवैज्ञानिकों के अनुसार आज जहाँ हिमालय पर्वत है वहाँ पहले क्या था? तो जो मतलब भूवैज्ञानिक हैं उनके अनुसार कहा जा रहा है, उनके अनुसार यहाँ पे पूछा जा रहा है कि उनके अनुसार आज जहाँ हिमालय पर्वत है, जहाँ यानी कि आज के डेट में हिमालय पर्वत है, वहाँ पहले क्या था, वहाँ पहले क्या हुआ था? तो वहाँ पे टीथिस नामक सागर हुआ करता था, ठीक है। तो वहाँ पे टीथिस नामक एक सागर हुआ करता था जहाँ पे आज की डेट में हिमालय पर्वत देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि अमेरिकी राष्ट्रपति जो होते हैं, ठीक है, अमेरिकी राष्ट्रपति, उनके कार्यकाल के बारे में पूछा जा रहा है कि कितने वर्ष का होता है उनका कार्यकाल। तो उनके कार्यकाल की अगर हम बात करें तो उनका कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष, सॉरी चार वर्ष का होता है, ठीक है, चार वर्ष का होता है। अमेरिकी राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो चार वर्ष का होता है। अगला यहाँ पे पूछा जा रहा है कि हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो ये हिंदी दिवस राष्ट्रीय हिंदी दिवस का बात हो रहा है, ठीक है, हिंदी दिवस, राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो इंडिया में अगर हिंदी दिवस की बात करें तो ठीक है, तो राष्ट्रीय हिंदी दिवस प्रत्येक साल चौदह सितंबर को मनाया जाता है, ठीक है, प्रत्येक साल चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। अगर हम बात करें विश्व हिंदी दिवस, ठीक है, कौन सा? वर्ल्ड हिंदी डे, ठीक है, वर्ल्ड हिंदी डे। तो वर्ल्ड हिंदी डे कब मनाया जाता है? आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, ठीक है। ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस है, ठीक है, ये राष्ट्रीय हिंदी दिवस है, ठीक है, नेशनल हिंदी डे है, ठीक है। आपको बताना है कि वर्ल्ड यानी कि विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा पता करके। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि कांसा किसकी मिश्र धातु है? जो कांसा होता है, ठीक है, जो कांसा, उसके बारे में पूछा जा रहा है कि एक तरह का मिश्र धातु है, एलोय है, ठीक है, तो ये मिक्सचर है, तो पूछा जा रहा है कि किस चीज़ का ये मिश्र धातु है, एलोय है, यानी कि इसमें मिक्स किया करके बनाया जाता है। तो करेक्ट आंसर की अगर हम बात करें तो तांबा और टीन, ठीक है, तांबा और टीन का मिश्र धातु है कांसा, ठीक है। तांबा और टीन का क्या है, ये एक तरह का मिस मिक्स मिक्सचर है, ठीक है, मिश्र धातु है, एलोय है, तो किसका, तो तांबा और टीन का कांसा, ये याद रखिएगा, बहुत बार पूछ लिया जाता है क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया है कि संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है, अस्थायी सदस्य यानी कि जो परमानेंट जो भी मेंबर हैं संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के, उनके बारे में पूछा जा रहा है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फाइव, ठीक है, क्या हो जाएगा, फाइव, यानी कि पांच ऐसे देश हैं जो संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य हैं। नेक्स्ट यहाँ पे पूछा जा रहा है क्वेश्चन कि लाल त्रिकोण किसका प्रतीक चिन्ह है? जो लाल त्रिकोण है वो इसका प्रतीक चिन्ह के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है, तो ये भी आपको याद रहना चाहिए। प्रतीक और चिन्ह के बारे में बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जो परिवार नियोजन कार्यक्रम है, ठीक है, परिवार नियोजन कार्यक्रम, उनका प्रतीक क्या है, तो लाल त्रिकोण, ठीक है, लाल त्रिकोण इसका प्रतीक चिन्ह है, तो वो हो जाएगा परिवार नियोजन कार्यक्रम का। तो आई होप जो आपको जो भी चीज़ें बताई गई होंगी आपको समझ में आ गया होगा। तो आज के लिए इतना ही, आज का सेशन यहीं पर समाप्त हुआ। सेशन कैसा लगा कमेंट सेशन में जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Thanks for watching. जय हिंद।